हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम बात करेंगे I B A C I O 2023 की जो एग्ज़ाम होने वाली है 24 में प्रीलिम्स, उसके बारे में। यहाँ पर हम जानेंगे कि जो I B A C I O की जो एग्ज़ाम होने वाली है उसकी प्रीलिम्स एग्ज़ाम में क्या क्या इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करने हैं। आप अगर पहली बार एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। या आप पहले कोई एग्ज़ाम दे चुके हो ऑनलाइन तो भी आप इस वीडियो को एक बार ज़रूर से देख लेना ताकि आपको जो चीज़ें वो क्लैरिफिकेशन मिल जाए और क्लियर रहे, ठीक है। ऐसा नहीं कि आप डाउट में जाओ कि अगर मैं ये लेकर जाता हूँ तो मुझे एंट्री मिल जानी चाहिए, ऐसा कोई डाउट आपके मन में नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि क्या-क्या आपको इंपॉर्टेंट चीज़ लेकर जाना है। और जो एग्ज़ाम पहले भी दे चुके हैं जो कैंडिडेट, उनको मैं यही बोलूँगा, छोटी सी वीडियो होने वाली है, आप टू एक्स के स्पीड पर भी इसको देख सकते हो। तो सबसे पहले कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन को देख लेते हैं और जो admit card है उसको देख लेते हैं। तो ये देख सकते हो, ये IB का admit card है। कुछ इंपॉर्टेंट जानकारी थी जिसे मैंने हाइड कर दिया है। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, देखो ये जो admit card है उसका आपको सिर्फ फर्स्ट पेज प्रिंट कराना है, ठीक है। यहाँ तक आपको प्रिंट करा लेना है, बाकी आपको जो इंस्ट्रक्शन वाला पेज है उसको प्रिंट आपको नहीं कराना है। और आप जाओगे सेंटर पर तो आपको खुद पता चलेगा, अगर आप लेकर भी जा रहे हो तीन प्रिंट तो दो बाहर ही निकाल दिया जाता है, ठीक ना। तो आप सिर्फ ऊपर वाला पेज करा लेना और यहाँ पर आपका फ़ोटो लगेगा, ठीक है। तो आप एक फ़ोटो लेकर जाना, आप लगा भी सकते हो, वहाँ पर भी जाके लगा सकते हो, तो आप लेकर ही चले जाना, वहाँ पर आपको दिया जाएगा चिपकाने के लिए फ़ोटो, तो आप वहीं पर चिपका लेना, ठीक है। आगे हम देखें तो आगे यहाँ पर जो शिफ्ट है वो यहाँ पर मेंशन रहेगा और सिग्नेचर भी यहाँ पर कैंडिडेट का रहेगा, ये देख सकते हो, signature of candidate in front of invigilator, ठीक है। तो कैंडिडेट के सिग्नेचर भी रहेंगे और यहाँ पर, यहाँ पर सिग्नेचर होगा कैंडिडेट का, ठीक है। यहाँ पर आपके इन्विजिलेटर का सिग्नेचर होगा, तो यहाँ पर आप साइन मत करना, ठीक है, आप सीधे लेकर चले जाना। तो यहाँ पर आपका कैंडिडेट का सिग्नेचर करना है, तो वहाँ पर अगर आप नहीं भी करके ले जाते हो तो वहाँ पर बता दिया जाएगा कि आपको सिग्नेचर कर लेना है। यहाँ पर अपना नाम भरना है और यहाँ पर जो आपका डेट है एग्ज़ाम का वो फिल कर देना है। तो ये कुछ यहाँ पर admit card में डिटेल अभी आपको मेंशन करनी है, वहाँ पर भी आप मेंशन कर सकते हो और वहीं पर आपको बता दिया जाएगा, तो आप admit card सिर्फ लेकर चले जाना और फ़ोटो एक लेकर चले जाना, ठीक है। ये दो चीज़ आपको ले जाना है। आगे हम बात करें और क्या-क्या लेकर जाना है, तो देखो यहाँ पर लिख भी दिया गया है एंट्री के लिए जो नेसेसरी चीज़ है वो आप देख सकते हो, प्रिंटेड admit card, ठीक है, और original ID proof as mention in the instruction below, ठीक है। तो ओरिजिनल फ़ोटो आईडी आपको लेकर जाना है। और कुछ लोग ये भी पूछ रहे होंगे क्या फ़ोटोकॉपी भी लगेगा, तो देखो यहाँ पर जब ओरिजिनल मेंशन कर दिया गया है और फ़ोटोकॉपी कहीं भी मेंशन नहीं करा गया, ऐसा नहीं लिखा हुआ है कि विथ फ़ोटोकॉपीज़, तो आप लेकर जा सकते हो सिर्फ ओरिजिनल। फ़ोटोकॉपी आपको कराने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारे एग्ज़ाम में मेंशन रहता है, बहुत सारे में नहीं भी रहता है, ठीक है। जैसे कि आईटीआई इंस्ट्रक्टर का हुआ था तो वहाँ पर क्या हुआ, वहाँ पर सबसे फ़ोटोकॉपी भी लिया गया, लेकिन नॉर्मली जो टीसीएस एग्ज़ाम कंडक्ट कराती है उसमें नहीं लिया जाता है, ठीक है। तो आप डायरेक्ट लेकर भी जा सकते हो, वहाँ पर फ़ोटोकॉपी नहीं मांगा जाएगा। फिर आपको दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो कैरी करना है, ठीक है। यहाँ पर लिख दिया गया है जो आपने अपलोड किया होगा वही फ़ोटो लेकर जाना है तो बेहतर रहेगा आपके लिए। अब यहाँ पर एक चीज़ पढ़ने वाली बात है, ठीक है। नॉर्मली हम लेकर जाते हैं सिर्फ फर्स्ट पेज और ब्लैक एंड वाइट भी चल जाता है, ठीक है। अब यहाँ पर प्रेफरेबल इन कलर लिखा गया है, तो आपको जो admit card प्रिंट कराना है वो आपको कलर में कराना है, ठीक है। यहाँ पर लिख दिया गया है तो आप कलर में करा कर ले जाना, क्योंकि देखो ऐसे तो एक्सेप्ट हो ही जाता है, ऐसे तो नॉर्मली जो एग्ज़ाम होता है उसमें ब्लैक एंड वाइट आपका एक्सेप्टेड है, लेकिन यहाँ पर जब मेंशन है तो आप करा कर ले जाना। और यहाँ पर एक और चीज़ मेंशन कर दिया है कि आपको admit card के तीन, तीन पेज को प्रिंट करा कर ले जाना है, ठीक है। ये यहाँ पर लिख दिया गया है, तो आप ये भी कर ही लेना, क्योंकि वहाँ पर आप देखो खुद की निकाल ही देता है, नॉर्मली खोजेगा नहीं, यहाँ पर बस मेंशन करा गया। तो आप अगर कराना चाहते हो तो करा भी सकते हो, नहीं तो वहाँ पर आप चले जाना, आपको बिल्कुल भी एंट्री में कोई टेंशन नहीं होने वाला है, ठीक है। आगे हम चलें तो आगे आप देख सकते हो नीचे में और क्या मेंशन किया गया है, जो आपकी admit card है उसके बारे में नीचे में लिखा गया है। फिर आगे देख सकते हो आगे और भी चीज़ यहाँ पर मेंशन कराया गया है, जैसे कि यहाँ पर साफ शब्दों में लिख दिया गया है कि आपको original photo ID proof at least एक आईडी प्रूफ आपको लेकर जाना है, ठीक है। Not photo copy not scan, मतलब आप स्कैन कॉपी भी लेकर इसका नहीं जा सकते हो, फोटो कॉपी भी लेकर नहीं जा सकते हो, आपको ओरिजिनल लेकर जाना है। और वैलिड फ़ोटो आईडी प्रूफ होना चाहिए, इसमें आपका नाम वगैरह डेट वगैरह सब कुछ एग्जैक्ट मैच करना चाहिए आपके admit card से, तभी वो वैलिड होगा, ठीक है। और फ़ोटो भी आपका उस पर क्लियर होना चाहिए, पहली बात तो ये, ठीक। तो इसमें आप क्या क्या लेकर जा सकते हो, PAN card, passport, Aadhaar card, ठीक है, ये सब आप लेकर वहाँ पर जा सकते हो। और बाकी आप चीज़ देखें तो यहाँ पर और भी चीज़ मेंशन करा गया है कि इसके बिना आपको एंट्री नहीं मिलेगा। जो चीज़ ऊपर मेंशन करा गया है फ़ोटो आईडी के बिना आपको और admit card के बिना आपको एंट्री नहीं दी जाएगी। और अगर आपका नाम वगैरह में चेंजेस हुआ है तो आपको क्या करना पड़ेगा, मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट आपको कैरी करना पड़ेगा। अगर नाम में आपने चेंजेस कराया इस दौरान जो फॉर्म फिलअप हुआ उसके दौरान, तो आपको अपने मैट्रिकुलेशन के सर्टिफिकेट वहाँ पर लेकर जाना पड़ेगा। और बाकी चीज़ें भी मेंशन है, जैसे कि आप देख सकते हो कि एक आवर का एग्ज़ाम है और उसके बाद आपका जो रॉन्ग क्वेश्चन होगा, ईच रॉन्ग क्वेश्चन के लिए ज़ीरो पॉइंट टू फाइव यहाँ पर मेंशन करा गया है कि आपको पेनल्टी लगेगी। और बाकी जो क्वेश्चन है वन नंबर का क्वेश्चन रहेगा हर एक क्वेश्चन, जैसे कि आपको पता ही होगा। और आगे हम चले तो जो आगे यहाँ पर और इन्फॉर्मेशन जो दिया गया इंपॉर्टेंट वो आप देख सकते हो। Must appear for biometric photograph, आप जब अंदर एंट्री करोगे तो आपको बायोमेट्रिक लगाना पड़ेगा वहाँ पर, ठीक है। और जब आप छोड़ोगे सेंटर तो वहाँ पर फिर से एक और बायोमेट्रिक होता है, ठीक है। तो ये चीज़ आप ध्यान रखना वहाँ पर। ऐसा तो सारे जो वहाँ पर एम्प्लॉय रहते हैं वो आपको ये सब चीज़ बता देंगे, ठीक। आगे हम चलें तो इंटरफेस देख लेते हैं, इंटरफेस किस टाइप का रहेगा। तो इस टाइप का कुछ इंटरफेस रहेगा जो आपका इस टाइप का क्वेश्चन शो करेगा।
ऊपर में आप देख सकते हो, वो रहेगा आपका नॉट विजिटेड क्वेश्चंस, और जो रेड शो करेगा वो रहेगा जो आपने आंसर नहीं करा है, जो आप देखोगे साइड में आपको शो करते रहेगा, और जो आपका आंसर हो जाएगा वो ग्रीन हो जाएगा, ठीक है। अगर आपने मार्क वगैरह रिव्यू के लिए रखा गया है तो इस टाइप का कुछ ग्रीन आपको दिख, वो ब्लू आपको देखने को मिल जाएगा। तो ये कुछ इंटरफेस भी रहने वाला है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ आपको कैरी करना है, और जनरल इंस्ट्रक्शन मैंने आपको समझा दिया है। उम्मीद करता हूँ कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर से करना। तो मिलते हैं अपने अगले वीडियो में।